नमस्ते डियर Viewers. तो जैसे कि हमने अपने पिछले वीडियो में Boyle Temperature पार्ट वन को डिस्कस किया है, ठीक है। वहाँ पर हमने Boyle Temperature के रिलेटेड कुछ पॉइंट्स भी देखा था और साथ ही साथ हमने वहाँ पर Boyle Temperature के एक शॉर्ट derivation को डिस्कस किया था। लेकिन आज हम लोग एक और method लगाएंगे Boyle Temperature के derivation का, वो भी बिल्कुल सिमिलर ही है, लेकिन हम लोग इसमें क्या करेंगे कि जो भी हमें इक्वेशन मिलेगा उसे वायराल्स इक्वेशन ऑफ स्टेट से कंपेयर करके फाइंड आउट करेंगे, ठीक है। तो ये हमारा जो टॉपिक है वो Boyle Temperature पार्ट टू है, इसके बाद Boyle Temperature का एक और पार्ट आएगा। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग एक पॉइंट यहाँ पर ये नोट कर ले कि Boyle Temperature क्या है। Boyle Temperature एक ऐसा टेम्परेचर है जिसे हम लोग टीबी से रिप्रेजेंट करते हैं और इस टेम्परेचर पर क्या होता है कि बॉयल्स लॉ बहुत स्ट्रिक्टली ओबे होता है, ठीक है। बॉयल्स लॉ बहुत स्ट्रिक्टली ओबे होता है, है ना। मतलब ये है कि PV is equal to constant, है ना। अब अगर हम इसे डिफरेंशिएट कर दे P के रिस्पेक्ट पर तो इसका डिफरेंशिएशन हमें क्या मिलेगा, जीरो मिलेगा, ठीक है। मतलब ये है कि बॉयल्स टेम्परेचर पर क्या होता है कि जो वायरल सेकेंड कॉफिशिएंट होता है, ठीक है, वायरल्स सेकेंड कॉफिशिएंट जो होता है, ठीक है, वायरल का जो सेकेंड कॉफिशिएंट होता है बी, इसका वैल्यू जीरो से इक्वल होता है। बस इसी चीज का हमें इस इक्वेशन में यूज करना है हमारा, ठीक है। तो चलिए इसे स्टार्ट करते हैं। अब जैसा कि अगर हम ऐसा कंसिडर कर ले कि हमारे पास ए और बी जो है, ठीक है, ये वांडरवाल्स कांस्टेंट है। चलिए यहाँ पे लिख लीजिए कि if A and B are van der Waals constant, ठीक है, वांडरवाल्स कॉन्स्टेंट्स, then तो जो van der Waals equation of state होगा वो क्या होगा, वो होगा P plus A by B square bracket V minus small b is equal to R T. Clearly समझ में आ रहा है? चलिए इसे पहले मल्टीप्लाई कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमें मिलेगा P V minus P B plus A by V minus A B by V square is equal to R T. अब जैसा कि हम जानते हैं कि जो गैस इक्वेशन है हमारे पास, वो गैस इक्वेशन क्या होता है, P V is equal to N R T होता है। अगर हम लोग वन मोल ऑफ गैस के लिए गैस इक्वेशन लिखे तो हमें क्या मिलेगा, P V is equal to R T मिलेगा, जहां से हमें वी का वैल्यू मिलेगा जो कुछ ऐसा होगा R T divided by P, ठीक है। अब ये वी का वैल्यू क्या करना है, हमें यहाँ और यहाँ इन दोनों में सब्सटीट्यूट करना है। तो यहाँ पर कुछ ऐसे लिखेंगे P V is equal to, ठीक है, इस टर्म को, इस टर्म को और इस टर्म को, इन तीनों को क्या करेंगे, राइट हैंड साइड पर लेके चल लेते हैं। पहले यहाँ पर हो जाएगा P B minus A by V plus A B by V square plus R T. ये आर टी पहले से है यहाँ पर, चलिए इसे इसके वैल्यू को यहाँ पर पुट करते हैं।
तो यहाँ पर हो जाएगा P V is equal to P B minus A divided by हमारे पास था R T by P, V का value A B by V square, sorry यहाँ पर आर टी लिखेंगे, आर टी बाई पी पर स्क्वायर प्लस आर टी। चलिए फटाफट इसे ऊपर लेके चलते हैं पी को, ताकि हमारा जो एक्सप्रेशन है वो जल्दी ऑब्टेन हो जाए। तो P V is equal to P B minus A by R T P, और यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका plus A B by R square T square P square plus R T. ठीक है, चलिए एक और स्टेप इसे आगे बढ़ा लीजिए ताकि थोड़ा सा इजीनेस हो जाए हमें। P V is equal to P B minus A by R T P, और ऐसा कीजिए यहाँ पर क्या करेंगे हम, इन दोनों को एक साथ ला-, ले आएंगे। ठीक है, चलिए इस पी को यहाँ से हटा देते हैं, इसे ब्रैकेट में ले लेते हैं क्योंकि दोनों में पी है, है ना, तो मल्टीप्लाई करेंगे तो फिर सेम रिजल्ट आ जाएगा। तो चलिए plus A B by R square T square plus R T, ये हो जाएगा। चलिए इसे थोड़ा और एक्सपेंड करते हैं, तो हमें क्या मिलेगा, हमें मिलेगा P V is equal to, ये आर टी को आगे ले आइए, आर टी और ये plus bracket B minus A by R T, ये वाला टर्म है, bracket P plus A B by R square T square. अब देखिए वायराल्स इक्वेशन ऑफ स्टेट जो होता है, वायराल्स इक्वेशन ऑफ स्टेट वो होता है कुछ ऐसा, P V is equal to A bracket one plus B P plus C P square, है ना, एंड सो ऑन, कुछ ऐसा होता है। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, पी वी और पी वी इक्वल है, इस मीन्स है कि इन दोनों को हम लोग कंपेयर कर सकते हैं। होता क्या है कि ये जो ए है, इस ए का वैल्यू आर टी से इक्वल होता है। यहाँ पर हम देख रहे हैं ये पी और पी है, ये वाला पी और पी दोनों सेम है, मतलब बी जो है इससे इक्वल होगा, तो बी इक्वल हो रहा है किससे, B minus A by R T से, ठीक है, ब्रैकेट, और जो हमारा सी है ये सी इक्वल हो रहा है किससे, ये वाले टर्म से, क्योंकि इसमें पी स्क्वायर है, ठीक है। और यहाँ पर भी हमारे पास पी स्क्वायर था, चलिए ये पी स्क्वायर यहाँ पर लिख लीजिए ताकि ये मिस हो गया था हमारे से, ठीक है। तो पी स्क्वायर पी स्क्वायर को हम लोग कंपेयर करेंगे तो सी का वैल्यू हमें ये मिलेगा A B by R square T square. अब देखिए हमने स्टार्टिंग में ही ये कंसिडर कर लिया था कि जो कॉफिशिएंट होगा वायरल सेकंड कॉफिशिएंट बी ये जीरो से इक्वल होगा, तो क्या करेंगे, इसे जीरो से इक्वल करेंगे, B minus A by R T is equal to zero. It means क्या होगा, कि B is equal to A by R T. अब B को यहाँ ले आते हैं और T को यहाँ ले आते हैं। ये जो एक्सप्रेशन हमें मिल रहा है इसी एक्सप्रेशन को हम कहते हैं Boyle Temperature, ठीक है, ये वाला। चलिए इसे यहाँ पर लिख लीजिए ताकि आपको अच्छे से दिख पाए। T B is equal to A by R B. ये जो हमारे पास एक्सप्रेशन है इसी एक्सप्रेशन को हम कहते हैं Boyle Temperature, और इसी एक्सप्रेशन को हमने पिछले वीडियो में भी ऑब्टेन किया था। तो अब एक शॉर्ट वीडियो और आएगा Boyle Temperature पर, जिसमें हम लोग ये केसेस को डिस्कस करेंगे कि अगर गिवन टेम्परेचर Boyle Temperature से ग्रेटर हो, अगर गिवन टेम्परेचर Boyle Temperature से इक्वल हो, और अगर गिवन टेम्परेचर Boyle Temperature से कम हो, तो उससे तो इन तीनों केसेस में क्या होता है पूरी डिटेल्स में, ठीक है, ग्राफ के साथ हम लोग डिस्कस करेंगे। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। आशा है आपको ये मेथड अच्छा लगा होगा, Boyle Temperature के ऑब्टेन करने का ईजी लगा होगा। तो चलिए मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।